नमस्कार दोस्तों, Adarsh IAS Academy में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि हम लोगों ने अनुच्छेद याद करने की ट्रिक लॉन्च की थी अभी बहुत जल्दी, तो हम लोगों ने एक से लेकर चार तक के अनुच्छेद पढ़ लिए थे, जो कि आपके भाग एक में आते हैं। अब हम लोग भाग दो के अनुच्छेदों के बारे में बात करेंगे, जिसमें आपका आता है नागरिकता से संबंधित अनुच्छेद है। तो क्या है कि आई होप कि आप लोगों को पहले वाले अनुच्छेद जो है वो समझ में आ गए होंगे और आपको आसानी रही होगी याद करने में। कुछ भी कठिन नहीं है। पहले मैंने आपको बताया था एक राज्य के बारे में कि भारत में कैसे राज्य पढ़ा और क्या नाम है, तो उसको मैंने एज ए याद करने के महज ट्रिक के बारे में बताया था। अब हम लोग नागरिकता के संविधान के बारे में बात करेंगे। क्या है ये, बिल्कुल भी भूल जाइए कि ये हम लोग संविधान याद करें, एक याद करिए कि हम लोग एक कहानी याद कर रहे हैं। अब सुनिए क्या, आप लोगों को मैंने बताया था आप एक देश में प्रवेश किए, फिर एक राज्य में आए। अब क्या है, राज्य में रहने के लिए आपको नागरिकता ज़रूरी है। आपको पता तो चलना चाहिए ना, अगर आपसे भैया कोई पूछ ले कि भैया आप कौन से धर्म से हैं, तो क्या है, आप क्या कहोगे, हम भैया हिंदू से हैं या फिर हम, हम इन, ब्रिटेन से हैं, कहाँ से हैं, ये बताना ज़रूरी है ना। तो क्या है नागरिकता से संबंधित, तो क्या है आरंभ में नागरिकता मतलब क्या है, पाँचवें से स्टार्ट है आपका नागरिकता संबंधित अनुच्छेद। क्या है कि संविधान में प्रारंभ में क्या है, इसमें नागरिकता के बारे में बताया गया है। इतनी बात समझ में आ गई कि जैसे को आप, आप घर पे रहते हैं, आपसे कोई मिलने आया, उसने पूछा कि भैया आप कहाँ से आए हैं, तो आपने क्या बताया कि I am Indian. तो क्या है, ये आपकी नागरिकता को प्रदर्शित कर रहा है। उसके बाद क्या है, अनुच्छेद छः, आने वाले व्यक्तियों को नागरिकता, भारत आने। अब क्या है, हम लोगों को बहुत अच्छे से पता है और सभी को पता है कि भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था। तो क्या है, आपसे कोई, आप यहाँ पे रह रहे हैं, ठीक है, कोई आया आपसे मिलने कि उन्होंने पूछा भैया आप कहाँ से आए हैं, तो क्या है, छठे में क्या है कि आने वाले जो नागरिक हैं उनके बारे में पूछताछ कि भैया आप कहाँ से आए हैं, ये छठे में है। और पाँचवें में क्या है कि केवल नागरिकता ये वर्ड यूज़ किया गया है पाँचवें में। और छठे में क्या है कि भारत जो आए हैं उनसे पूछा जा रहा है कि भैया आप कहाँ से आए हैं। इतनी बात समझ में आ गई। अब इसके बाद क्या होता है, ये हमारी आम तौर की लाइफ में भी होता है। फिर क्या है, पाकिस्तान जाने वाले, अब क्या है, जैसे हमारे, हमारे, हमारे मोहल्ले में किसी की नहीं बन रही है किसी से, तो क्या है कि भैया हम जा रहे हैं, अपने यहाँ जा रहे हैं, ठीक है, हम लोगों ने कह दिया कि नहीं हमको अपने घर जाना है, हम जा रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि कहाँ, तो हम लोग जानते हैं कि हमारा उन्नीस सौ सैंतालीस में विभाजन हुआ, तो उन्होंने क्या कहा कि ये जो है ये पाकिस्तान जा रहा है, ठीक है। तो छठे में क्या है, भारत आने वाले, और सातवें में क्या है, पाकिस्तान जाने वाले। अब क्या है, कन्फ्यूज़न ना हो छठे और सातवें में, तो क्या है, हम लोग इंडियन हैं इसलिए हम लोग भारत को पहले रखेंगे। इसलिए छठे में क्या है, भारत के बारे में पहले बताया गया है कि नहीं, पहले भारत में जो आए हैं उनके बारे में याद करेंगे, उसके बाद पाकिस्तान वालों को हम लोग याद करेंगे। आगे बात समझ में। इसके बाद हम लोग बात करते हैं आठवें अनुसूची के बारे में। लिखा है भारत से जाने वाले व्यक्तियों की नागरिकता। इसके बारे में क्या बताया जा रहा है जो हमारे भारत से बाहर जाते हैं विदेश में काम करने वाले लोग, उनकी नागरिकता के बारे में बताया कि जैसे आप भारत से यहाँ मतलब कि कहीं से आप आए काम करके, मान लिया आप सऊदी अरब में रहते हैं और यहाँ पर आए, तो क्या है आपको छठे अनुच्छेद से कोई आपसे पूछेगा कि आप भैया कहाँ से आए हैं, तो आपने कहा ना हम भारत में आए हैं रहने वाले, तो ये आपका छठा हो गया। सातवें में क्या है कि नहीं पाकिस्तान जाने वाले नागरिकता, आपकी आधी फैमिली पाकिस्तान में रहती है तो आपने क्या कहा कि नहीं हम पाकिस्तान जा रहे हैं, तो क्या है छठा सातवां याद हो गया। आठवें में क्या है भारत से बाहर जाने वाले लोग, अब क्या है आपको अपनी फैमिली से जाना है मिलने, तो आठवें में क्या है कि आप जब भारत से बाहर जाएँगे कहीं पे भी तो वहाँ पर आपकी नागरिकता के क्या अधिकार है, आपको किस प्रकार से अपनी नागरिकता को मेंटेन रखना है, उसके बारे में बात की जा रही है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब उसके बाद बात करते हैं नौवीं अनुसूची, तो इसमें क्या लिखा है विदेशी राज्य की नागरिकता लेने का अधिकार। अब क्या है आप जैसे पाकिस्तान में बस गए जाके, जब आप पाकिस्तान में वहाँ पे बस गए तो क्या है कि आपकी फैमिली ने कहा कि आप यहीं पे रुक जाओ, कहाँ रोज़ अप डाउन करोगे इंडिया टू पाकिस्तान, ठीक है। तो आपने क्या कहा चलो ठीक है यहाँ रुक जाते हैं लेकिन हमारी यहाँ की नागरिकता नहीं है, तब क्या होगा। अब क्या है यहाँ पर आपको अगर आप भारतीय नागरिकता को लेने में इंटरेस्टेड हैं तो क्या है आपको इसकी नागरिकता पढ़नी पड़ेगी। उसमें क्या लिखा है कि अगर आप यहाँ की नागरिकता समाप्त करना चाहते हैं तो आप बेहिचक कर सकते हैं, अन्यथा अगर आप पाकिस्तान में रहना चाहते हैं या किसी ऐसे देश में रहना चाहते हैं जहाँ पर दो नागरिकताएँ हैं, मतलब कि जैसे अमेरिका में क्या है दो नागरिकताएँ हैं, इंसान दो नागरिकताओं के ज़रिए रह सकता है, तो क्या है आपको भी दो नागरिकता, अगर वहाँ पे दो नागरिकता का प्रावधान है तो आपकी इंडिया की नागरिकता बनी रहेगी, ऐसे बारे में बताया जा रहा है। तो नवी में क्या है कि अगर आप विदेशी राज्य में चले गए हैं वहाँ की नागरिकता आपको कैसे लेनी है और भारत की नागरिकता उस प्रकार से नष्ट भी ना हो क्योंकि आप चाहते हैं कि यहाँ पे एक इंडियन कहलाएँ, तो उस बारे में बताया जा रहा है। समझ में आ गई बात। पहले पहले में क्या था हमारा संविधान के आरंभ में सबसे पहले पाँचवें में सीधे सीधे नागरिकता के बारे में बता दिया गया। छठे में क्या है जो भारत आए हैं उनकी नागरिकता के बारे में, और सातवें में क्या है जो पाकिस्तान चले गए हैं उन्नीस सौ सैंतालीस में उनकी नागरिकता के बारे में। आठवें में क्या है अगर आप भारत से बाहर के पैसा कमाने जा रहे हैं, आपको अब ऐसा तो नहीं है ना कि आप डेली अप डाउन करेंगे, तो क्या है आप एक एक साल, दो दो साल, तीन तीन साल के लिए बाहर रहेंगे तो वहाँ पर आप अपनी नागरिकता को कैसे मेंटेन रखेंगे इसके बारे में बताया जा रहा है। नवे में बताया जा रहा है विदेशी राज्य की नागरिकता, मतलब कि आपकी फैमिली ने कहा कि अब हम लोग चलो अबू धाबी में ही बस जाते हैं, कहाँ रोज़ भारत से अप डाउन होगा या फिर कहाँ तो महीने दो महीने में साल भर में कैसे आओगे, बहुत ज़्यादा खर्चा हो जाता है। ये सब सारी बातें आपको जब फैमिली ने बताई तो आपने क्या कहा कि वहीं की नागरिकता ले ली। अब आपको उस स्टेज पे क्या है, क्या आपके पास भारत की नागरिकता रहेगी अबू धाबी में परमानेंट रहने के बाद, तो इसके बारे में बताया जा रहा है।
इसके बाद आगे बात करते हैं अनुच्छेद दस। इसमें क्या है, नागरिकता के अधिकारों का बना रखा, मतलब कि वही कि अगर आप अबू धाबी में बस गए हैं जाके तो आप अपनी नागरिकता, भारतीय नागरिकता को कैसे मेंटेन रख सकते हैं, कैसे इसको सुनिश्चित कर सकते हैं कि नहीं हम इंडियन के, हम इंडियन पे भी हैं, यहाँ हमें वोट डालने का अधिकार है, इसके बारे में भी बताया गया है। और ये सब केवल नागरिकता, लेकिन 11 अनुच्छेद जो है उसमें संसद कानून बनाएगी, उसमें संसद कानून बनाएगी। अगर आपके ऊपर कोई भी ऐसा एक्ट लग गया है या आपके पास कोई भी ऐसी, आपने कुछ भी ऐसा गलत काम कर दिया है, तो क्या है, संसद को नागरिकता पर कानून बनाने का अधिकार है। संसद चाहेगी तो आपको अधिकार दे सकेगी कि नहीं ठीक है, हम इनकी नागरिकता नहीं रद्द कर रहे हैं, अन्यथा आपकी नागरिकता को वो रद्द कर सकती है। तो ये सारे अनुच्छेद जो हैं ये संसद के द्वारा, नागरिकता संबंधी जो अनुच्छेद है वो संसद के द्वारा ही लागू किए जाते हैं। नागरिकता अनुच्छेद में संसद का पूरा हक है, वो किसी भी प्रकार के नियम बना सकती है आपके मामले में। ठीक है, तो I hope कि आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गया होगा। आप खुद से जब एक बार रिलेट करके पढ़ेंगे तो आपको वीडियो समझ में आएगा। तो thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। I hope कि आप लोगों को समझ में आया होगा। वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर किया करिए। Thank you so much. आप मुझे Unacademy पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मैंने वर्ल्ड ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी पढ़ा रखी है और इस टाइम एम सी क्यूज टेस्ट चल रहा है और नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैं लिंक भेज दूँगी टेलीग्राम का, तो आप वहाँ पे मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। तो thank you so much guys, good morning, bye bye, take care.